जहिना साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूग चैनल, The Rank Holders Official में साथियों, आपके तैयारी बिहार दरोगा और बिहार ऐसे सी कैसी चल रही है आसा करता हूँ, आपके तैयारी बहतर तरीके से चल रही होगे और आप भी अगर हमारे साथ तैयारी करना चाहते हैं तो हमारे टेलिग्राम, गुरूप, दर रैंक, होल्डर्श अपीसियल से जोड़ न न भूले कमेंट में और डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया जाएगा उससे जोड़ जाएगा दोस्तो इस वीडियो को बनाने का मेंट माक्साद दिया है कि जैसे अभी हाल में बिहार दरोगा 1275 का प्रिलिंग्स हुआ था और उनके प्रश्णों को देखने के बाद मार्केट में बिल्कुल हो हला समझ हिया कि अब हमें लूसेंट क्या छोड़ देना चाहिए बिल्कुल NCRT की और मूफ कर जाना चाहिए तो दोस्तो ऐसा कुछ नहीं है आप सिर्फ 30% कंटेंट के लिए आप बेसिक बुक को नहीं छोड़ेंगे जो आपका में बुक है जो लूसेंट बुक है जिसको आप पिछले 2 या 3 सालों से पढ़ते आ रहे हैं उस बुक को बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे नहीं तो आपका तयारी बिल्कुल सुनने हो जागा लेकिन हां मेरे तरब से एक सुझाओ है कि जब आप लूसेंट को पढ़ेंगे तो आपको करना क्या है जैसे आपका NC80 सार्स अमेरे का बुक आपके पास हो आतना चक्र का बुक हो या फिर 6 टू 12 कलस्ता का NC80 गा कोई बुक हो तो जिस थियोरी को आप लूसेंट समान नतेर में पढ़ेंगे उसी उसी सेम थियोरी को आप ठीक है एंस्याट यह सार संग्रत से उसको पढ़ कर फैक्ट को यह कॉपी पर नोट बनाईएगा ठीक है और इस तरह से क्या होगा कि सपोज आप लूशेंट को पढ़ रहे हैं और बुर्तवा करसां चप्टर पढ़ रहे हैं तो वहां पर उसको पढ़ने के बाद अगर कहीं से और एक्स्ट्रा फैक्ट मिलता है तो उसको एक कॉंपी पर आप क्या करेंगे नोट डाउन करेंगे ठीक है और इस तरह से उसको मिला कर देखेगा कि लूशेंट और जो आपका हाटना चाकर है या फिर आपका एंस्याट का बुक है वो दोन जब एक जगा तो बात में जब आपका एक्जाम का डेट इंधारित होगा तो उस वक्त आपको नरी वीजन करने परसानी होगा और आपका काम भी बन जागा लेकिन ऐसा नहीं करना है कि बिलकुल एंस्याट के चाकर में हम बिहार दरोगा और बिहार सीजल जैसे एक्जाम के लिए ठीक ना लूशन को छोड़ दे और एंसी आटी की पीछे पढ़ जाएं नहीं तो आपको पता चलेगा कि जो आपका 60-70% कोचन जो एक्जाम में आप सही कर पाते थे ठीक है तो वहां पे आप पीछे रहा जाएगा ठ फिर से ईजी कोचन आपका गलत होना स्टार्ट हो जगा तो तो हमें जो एज़ाम में इजी प्रश्न देखने को मिलते हैं जो लगभा 50-60 रहते हैं किसी भी एजयम में तो उन प्रश्न को बिल्कुल सही कर ना है और उन प्रश्न को सही आप तभी कर सकते हैं जब आप किसी एक बुक पर बिल्कुल बेहतर तरीके से कमांड की होंगे और उसी बुक को बार बार पढ़ते रहेगा बाकी जब सेट लगाएगा तो वहां पर कुछ नए दिक्का मिलेगा उसको कॉपी बाप नो डाउन को बना सकते हैं नो डाउन कीजिए उसके बाद फिर आप संग्रा हो गया घाटना चक्र हो गया उसके बाद आपका यह जो सिस्टू टू ट्वेल्ब कलास का यह उससे भी नोट्स बना सकते हैं लेकिन हां उसको आप असिस्टंट की रूप में रख सकते हैं उस बुक को ऐसा नहीं कि वह आपका प्राइलिटी बन जाए ठीक ना तो इ इसे चौंसर देखेंसी आया हो था भी हार दर्वा का ठीक है उसका डेट भूसी थो गया अठाई दिसंबर का है अब सोचिए कि आपके पास एक मत टाइम है लुसें में टोटल नए लुसें में टोटल 442 पेज है अगर आप 10 पेज का भी प्रतित दिन कीजिएगा तो आप क्या होगा कि आपको सबसे में बूट है जो अपका बेसिक है वह तो यहां से आपको 40-50 साथ कोशन तो आते ही आते हैं वो तो आपको भाईया या बड़े गर्जियन सर्फ कोई भी आपको समझाते हैं या कोई अच्छे टीचर समझाते हैं तो उसको बार बार रिपीट कीजिएगा तो आपको क्या होगा जो हलका कोचन आता है या में उसका गलत होने का प्रब्लिटी जो है वो घट जाता है क्योंकि एक ही है तो आप सिर्फ जीट्य के पीछे ही पड़ जाएगा तो ना तो आपका बिहार एससी के लिए फाइनल सेलेक्शन हो पाएगा और नहीं आपका बिहार दरोगा का मेंस निकले रहा है तो कि बिहार दरोगा में बीस से बाइस मैं जिनिंग टोटल रहेंगे मतलब एक दो य करते हैं घाटना चक्र या फिर एंसियाटिक बूक को बिल्कुल एड कर दिये तो जब हम तो यहां पर यह देख रहे हैं कि आप जी के कहीं सिर्क बढ़ाते जा रहे हो और मैं त्रिजिनिंग बिल्कुल गोल हो गया तो बीना मैं तो फाइनल सेलेक्शन होना है नहीं तो इ जो एक्स्ट्रा फैक्ट है लुशन के लावा उसके फैक्ट को जहां से पढ़िए उसको कॉंप्य पिली के इकठा कीजी तो उससे आपका क्या हो जागा काम भी बन जागा और एकजाम के समय रिविजन करने भी मदद मिलेगा उस वक्त आपको यह टेंसल नहीं रहेगा कि ह कि आपको एनसडी आट्म करना है हार्ना चसा करना ऐसा माय में कुछ नहीं चाहिए तो ठीक दोस्तो आशा करता हूँ यह वीडियो पसंद आया होगा अगर हमारा एंविडियो पसंद है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले शाथ में वीडियो को सेर करना और आई करना भी ना गुलिए धन्देवाद